गर्मी के मौसम में ठंडी ठंडी चीज़ पीने का अलग ही मज़ा होता है। तो चलो आज मैं आपको ऐसी तीन चीज़ें बताता हूँ जिसे गर्मी के सीज़न में ज़्यादा पिया जाता है। रेसिपीज़ को सीखने के लिए वीडियो को पूरा देखें और जो लास्ट वाली ड्रिंक है वो मेरी फेवरेट है। तो चलो सबसे पहले जलजीरा मसाला बना लेते हैं, जिसके लिए मैंने ले लिया है दो बड़े चम्मच जीरा। जल और जीरा नाम सुन के ही आप समझ सकते हैं कि इसमें मेन इंग्रेडिएंट कौन सा है। फिर साथ में हम ले लेंगे आठ से दस लौंग, आधा बड़ा चम्मच काली मिर्च। काली मिर्च डालने के बाद हम तीनों ही मसालों को तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर सेक लेंगे। मसालों को इस तरह से सेकने से मसालों का फ्लेवर और भी बढ़ जाता है। और जलजीरा बनाने के लिए हमें मसालों को थोड़ा सा ज़्यादा ही सेक लेना है। हमें मसालों को तब तक सेक लेना है जब तक जीरा में से अच्छी सी खुशबू ना आनी शुरू हो जाए या फिर जीरा का रंग हल्का हल्का बदल जाता है। तो आप देख सकते हैं कि जीरा का रंग हल्का सा डार्क हो गया है और खुशबू तो इसकी बहुत ही अच्छी आ रही है। अब हम तीनों ही मसालों को एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। और जैसे ही ठंडा हो जाए हम इसे पीस लेंगे। तो हमने ले लिया है मिक्सी जार और अब हम तीनों ही मसालों को मिक्सी जार में डाल देंगे। और तीनों मसालों के साथ हमें इसमें और भी चीज़ें मिला लेना है। तो पहले मैं इसमें डाल दे रहा हूँ आधा छोटा चम्मच हींग और दो बड़े चम्मच अमचूर पाउडर। आप अमचूर पाउडर की जगह सिट्रिक एसिड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर साथ में मैं इसमें डाल दे रहा हूँ दो छोटे चम्मच काला नमक, या फिर आप काला नमक अपनी ज़रूरत अनुसार कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। फिर साथ में मैं इसमें डाल दे रहा हूँ दो छोटी इलायची। छोटी इलायची को हम इस तरह से खोलकर हम इसके सिर्फ दाने डालेंगे, हमें पूरा इलायची इसमें नहीं डालना है। और अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर इलायची डालने के बाद हमें मसालों को अच्छी तरह से पीस लेना है। तो मैंने मसालों को अच्छी तरह से पीस लिया है। हमें मसालों को इतनी अच्छी तरह से पीसना है कि इसमें खड़े मसाले हल्के से भी ना रह जाए। फिर मसालों को पीसने के बाद हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और अब आप इस मसाले को एक महीने तक यूज़ कर सकते हैं। तो जलजीरा का मसाला तो रेडी हो चुका है। अब हम फटाफट जलजीरा बना लेंगे, जिसके लिए पहले मैंने इसमें डाल दिया है एक बड़ा चम्मच जलजीरा मसाला और एक गिलास पानी। लेकिन हम पानी पूरा ऊपर तक नहीं भरेंगे क्योंकि हम इसमें और भी चीज़ें मिलाना है। फिर साथ में डाल देंगे एक बड़ा चम्मच नींबू का जूस और दो टुकड़े बर्फ़ के। बर्फ़ तो इसमें ज़रूर डालें क्योंकि अगर जलजीरा ठंडा नहीं होगा तो जलजीरा पीने में मज़ा नहीं आएगा। बर्फ़ डालकर हम इसे हल्का सा मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम इसे ठंडा ठंडा ही सर्व कर लेंगे। तो जलजीरा रेडी हो चुका है। अब मैं आपको मसाला छाछ की रेसिपी बताता हूँ। मसाला छाछ बनाना बहुत ही आसान है। तो सबसे पहले हम ले लेंगे एक कप दही और एक कप पानी। हम जितना दही लेंगे उतना ही पानी भी डालेंगे, लेकिन पानी हमें थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। तो पहले मैंने आधा कप ही पानी इसमें डाला है और आधा कप पानी मैं बाद में डालूंगा। आधा कप पानी डालकर पहले हम दही को पानी के साथ अच्छी तरह से मिला लेंगे और जैसे ही दही अच्छी तरह से मिक्स हो जाए फिर हम बाकी का आधा कप पानी भी डाल देंगे। दही और पानी हमें दोनों को ही आपस में अच्छी तरह से मिला लेना है और इन्हें अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसमें मिला लेंगे मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देना है पुदीना। पुदीना मैं इसमें डाल दे रहा हूँ एक बड़ा चम्मच और साथ में मैं इसमें डाल दे रहा हूँ डेढ़ बड़े चम्मच हरी धनिया, जिसे मैंने एकदम बारीक काट लिया है। धनिया और पुदीना हमें दोनों को ही इसमें एकदम बारीक काट के डालना है।
और साथ में डाल देंगे आधा बड़ा चम्मच अदरक। अदरक को भी मैंने एकदम बारीक काट लिया है। और साथ में ही आधा बड़ा चम्मच हरी मिर्च, और हरी मिर्च को भी मैंने एकदम बारीक काट लिया है। फिर आधा छोटा चम्मच काला नमक, हम इसमें काला नमक का ही यूज़ करेंगे। फिर साथ में ही डाल देंगे एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर। और ये सभी मसाले डालने के बाद हमें इन्हें आपस में अच्छी तरह से मिला लेना है। और आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लगती है प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैंने इसे चार से पाँच मिनट अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। पर हाँ, हमें इसे एकदम ठंडा ठंडा ही सर्व करना है। अगर आपकी दही ठंडी नहीं थी तो आप इसे बनाकर फ्रिज में रख दीजिए लगभग आधे एक घंटे के लिए। दही से बने कोई भी चीज़ हो, चाहे वो छाछ हो चाहे वो लस्सी, उसे पीने के बाद अलग ही मज़ा आ जाता है। मैंने ऊपर से थोड़ा सा जीरा पाउडर डाल दिया है और अब हम इसे सर्व कर लेंगे। और गर्मी में जो सबसे ज़्यादा पिया जाता है और मेरा भी फेवरेट है, वो है गन्ने का जूस। इसे घर में बनाना तो पॉसिबल नहीं है, पर गर्मी का मौसम आते ही गली गली में मिलता है गन्ने का जूस। तो गर्मी के सीज़न को इसी तरह ठंडे ठंडे ड्रिंक्स के साथ एंजॉय करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।